अशोक गहलोत ने कहा कि देश में भयंकर बेरोजगारी और महंगाई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी चुनाव जीतने के लिए ध्रुवीकरण की राजनीति कर रही है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने भारतीय जनता पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ पर निशाना साधा है। अशोक गहलोत ने आरोप लगाया है कि बीजेपी ध्रुवीकरण करके हिंदुओं को अपने पाले में लेने की कोशिश करती है और ऐसा हो भी रहा है, लेकिन देश संविधान से चलता है और उसकी धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। दंगे करने वाले बीजेपी आर एस एस के लोग हैं, इटली के नहीं। अशोक गहलोत ने कहा कि जो आरोपी हैं वो सारे R S S B J P background के हैं, इटली के नहीं। जहां जहां दंगे होंगे, आप एक बात समझ लीजिए कि दंगों से फायदा किसी को होता है तो दंगों से फायदा जिस पार्टी को होता है, समझ लीजिए कि दंगे वही करवा रही है। क्या दंगों से कांग्रेस को फायदा हो रहा है? सबको पता है दंगे होते हैं तो कांग्रेस बदनाम होगी, तो, तो कांग्रेस तो दंगे करवा नहीं सकती और क्यों करवाएगी। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि इनका एजेंडा जो है वो हिंदुत्व का है, उस कारण दंगे करवा रहे हैं, चुनाव में ध्रुवीकरण करवा रहे हैं और डेमोक्रेसी में एक उदाहरण कम नहीं है। दुनिया यूपी के बारे में क्या सोचती होगी, दुनिया तो आज ग्लोबल विलेज कर रही है। I T की वजह से यूपी में चार सौ तीन विधानसभा सीटों में से एक पार्टी किसी भी अल्पसंख्यक को टिकट नहीं देती है। कौन नहीं दे रही है? भारतीय जनता पार्टी नहीं दे रही तो रूलिंग पार्टी है, तो दुनिया के लोगों तक क्या मैसेज जा रहा है? उन्होंने आगे यह भी कहा कि ध्रुवीकरण करते आप हिंदुओं के वोट लेने की बात करते हैं और हिंदू आपको वोट दे भी रहा है, लेकिन कब तक देगा वो? महंगाई की मार भयंकर पड़ रही है, कोई सोचा नहीं, कोई सोच नहीं सकता। उन्होंने आगे कहा कि ध्रुवीकरण करके आप हिंदुओं के वोट लेने की बात करते हो और हिंदू आपको वोट भी दे रहा है, लेकिन कब तक देगा वो? महंगाई की मार भयंकर पड़ रही है, कोई सोच नहीं सकता। नौकरी लोगों की लग नहीं रही। दो करोड़ रोजगार देने की बात हुई थी, वो रोजगार कहाँ चले गए? बेरोजगारी भयंकर है। इसके अलावा तनाव और अशांति का माहौल बना हुआ है। डेमोक्रेसी और संविधान से देश चलता है, लेकिन संविधान की धज्जियां उड़ रही हैं। हम लोग इसके बारे में बार बार कहते हैं। Bureau report, I P N.